वाइनाट सीट से इस्तिफा दे दिया है। कॉंग्रिस मास अचीव प्रियंका गाधी अपने करियर का पहला चुनाव लड़ने जा रहे हैं। प्रियंका गाधी वाइनाट सीट से उपचुनाव लड़ेंगी। राहुल के वाइनाट सीट छोडने और प्रियंका के चुनाव लडने पर सियासत गर्म हो गई है। राहुल गाधी पर वाइनाट को धोखा देने के आरोप तक लग रहे हैं। देखे रिपोर्ट। कॉंग्रेस के इस पैसले पर इंडिया गट बंधन में शामल पार्टियां भी नाराज है। कॉंग्रेस ने प्रियंका गांधी जी को वाइनाट से लड़बा करके एक बात प्रूब कर दी है। के कॉंग्रेस को हिंदूओं पर भरोसा नहीं है। अगर हिंदूओं पर भरोसा होता तो उन्हें कहीं और से चुनाब लगाया जाता। जब राहूल गांधी और कॉंग्रेस को 2019 के लोग सभा चुनाओं में ये लगा, कि अमेठी की सीट से गांधी परिवार का कॉपिराइट हटने वाला है। तब राहूल गांधी के लिए सेफ सीट की तलाज शुरू हुई। और ये सेफ सीट थी वाइनाट। यानि जब अमेठी में कॉंग्रेस के लिए वोट के लाले पड़ गए थे तब वाइनाट ने राहूल गांधी का हाथ फकला और उन्हें संसत पहुचाया। लेकिन अब राए बरेली से भी चुनाव जीतने के बाद राहूल ने वाइनाट सीट छोड़ने का फैसला लिया है। इस पर सवाल भी खड़े हो रहे हैं। हलाकि इस सीट पर प्रियंका गांधी चुनाव लड़ रही है। बीजेपी इस पर भी निशाना साथ रही है। बीजेपी के सांसत दिने शर्मा का कहना है कि राहूल गांधी राय बरेली से इस्तिफा देने से डर गए तो वाइनाट सीट छोड़ने का एहलान किया। राहूल गांधी ये समझ रहे हैं कि अगर वो यूपी छोड़ते हैं तो उन्हें अखिलेश यादव का साहरा लेना होगा। यही वज़ा है कि राहूल गांधी ने राय बरेली सीट के साथ रहने का एलान किया। जबकि वाइनाट लोग सभा सीट से प्रियंका गांधी को पेच तैयार हो चुकी है। अच्छे नंबर पे लाएं और बीजेपी का जो चार सो पार का जुमला था उनको हकीकत याद दिला दी कि जनता कितनी उनसे नराज थी और मैं ये कहूंगा कि जो धर्म की राजनीती है वो सब ने देखा था कि योधिया में उनकी हार से उनको समझ आया है कि धर्म की राज नहीं चाहती है